अस्सलाम वालेकुम student, man and his environment में आज हमारा टॉपिक है biogeochemical cycles. ठीक है, अगर मैं इस टर्म को आपको एक्सप्लेन करूं तो biogeochemical chemical cycle, अगर इस टर्म को मैं एक्सप्लेन करूं तो इसमें आपके पास एक जो वर्ड है ये तीन टर्म से मिलके बना हुआ है, bio, geo and chemicals. Bio mean life, geo mean earth, chemical means element. ठीक है, लाइफ में हमारे पास कौन से थिंग्स इंक्लूडेड है? अगर हम लाइफ की बात करें तो all living things are included. Earth में हमारे पास इन्वायरमेंट है तो नॉन लिविंग पार्ट्स जो है वो इंक्लूडेड है अर्थ में। और एलिमेंट्स में हम सारे एलिमेंट्स की बात नहीं करें क्योंकि हम बायो से रिलेटेड हम पढ़े हैं तो इसमें हम बायो एलिमेंट्स को डिस्कस करेंगे। बायो एलिमेंट्स हमारे पास टोटल 16 है, जिसमें carbon, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, phosphorus, इनकी रेशो जो है वो ज़्यादा है। इन 16 बायो एलिमेंट्स में से हम इनको, इनकी बात कर रहे हैं। ठीक है, तो देखिए biogeochemical cycle, तो इसमें हम cycle का वर्ड यूज़ किया है तो इसमें क्या होता है कि कंपोनेंट्स जो हैं वो लिविंग से नॉन लिविंग में कन्वर्ट होते हैं और फिर नॉन लिविंग से लिविंग में कन्वर्ट हो जाते हैं। तो ये एक साइक्लिक पाथवे होता है। बहुत सारे एलिमेंट्स जो हैं जो living organisms का पार्ट होते हैं, फिर वो नॉन लिविंग यानी अर्थ का पार्ट बन जाते हैं, फिर वो नॉन लिविंग से दोबारा लिविंग में कन्वर्ट होते हैं और इस तरह ये cycle जो है वो चलती रहती है। इसको हम biogeochemical cycle के साथ इसमें हम पढ़ते हैं। अब इसमें हम, मैंने आपको बताया कि टोटल 16 बायो एलिमेंट्स हैं, लेकिन मेजर जो है वो carbon, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन यही हैं। तो हमारे पास इस cycle में टू, टू साइकिल्स हैं जो आपकी बुक में डिस्कस की हुई हैं, जिसमें carbon cycle और nitrogen cycle है। तो carbon cycle को इसमें हम डिस्कस करेंगे इस लेक्चर में। तो सबसे पहले हम सबसे पहले ये देख लेते हैं कि carbon के सोर्सेज कौन-कौन से हैं। ठीक है, carbon के सोर्सेज में हमारे पास अगर हम देखें कि जिस जिस जगह पे carbon प्रेजेंट है वो बहुत सारे लिविंग बॉडीज़ हैं, मींस जितने भी organic compounds हैं उनमें carbon प्रेजेंट होती है। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री पूरी एक ब्रांच है जिसमें हम हाइड्रोकार्बन्स को डिस्कस करते हैं, organic compounds को डिस्कस करते हैं, उसमें मेजर सोर्स हमारे पास carbon ही होता है। तो carbon हमारे पास डायमंड में प्रेजेंट होता है, ग्रेफाइट में, ये carbon की प्योर फॉर्म्स हैं। ठीक है, इसके अलावा जो carbon है जैसे कि carbon dioxide, ये एक गैस है जो कि हमारी एयर में प्रेजेंट होती है। ठीक है, इसके अलावा बहुत सारे organic compounds हैं जिनमें जो carbon है वो प्रेजेंट होती है। दे इन सब सोर्सेज में से हम उस सोर्स को देखेंगे कि कौन सा सोर्स जो है वो living organism में जा रहा है, फिर living organism से दोबारा इन्वायरमेंट में आ रहा है। तो अगर हम डायमंड और ग्रेफाइट की बात करें तो ये, ये जो है ये living organisms इनको कंज्यूम नहीं कर सकते।
तो ये तो हमारे पास carbon cycle में यूज़ नहीं होंगे। तो हमारे पास जो सबसे मेजर सोर्स है carbon का वो carbon dioxide है जो हमारी एयर में प्रेजेंट है, ठीक है। ये carbon dioxide जैसे कि हम सनलाइट है ना, हमारा जो सोर्स है एनर्जी का वो सनलाइट है। मैंने आपको प्रीवियस लेक्चर्स में बताया था कि एनर्जी का सबसे बड़ा सोर्स कौन सा है, सोलर एनर्जी यानी सनलाइट की एनर्जी है। लेकिन हमारी बॉडी में ये एबिलिटी नहीं है कि हम उस सनलाइट को डायरेक्टली एब्जॉर्ब कर सकें और उस, उस एनर्जी को हम डायरेक्टली यूज़ कर सकें। उस एनर्जी को कौन यूज़ करता था, Plants यूज़ करते हैं। इसी तरह carbon dioxide जो हमारी एयर में प्रेजेंट है, अब carbon तो हमें चाहिए, ठीक है, बहुत सारे कंपाउंड्स हैं जिनमें carbon जो, जिनके बगैर जो वो कंपाउंड जो हैं वो carbon के बगैर बनते ही नहीं हैं। तो ये carbon भी हम डायरेक्टली यूज़ नहीं कर सकते, डायरेक्टली अपनी बॉडी में एब्जॉर्ब नहीं कर सकते। ये carbon dioxide गैस जो हमारी एयर में प्रेजेंट है, इनको भी कौन यूज़ करेगा, सबसे पहले Plants यूज़ करेंगे, ठीक है। Plants में ये जैसे कि सनलाइट को यूज़ करते हैं ना डायरेक्टली और अपनी फूड रेडी करते हैं, इसी तरह Plants carbon dioxide को भी क्या करेंगे, यूज़ करेंगे, इनटेक करेंगे in the process of photosynthesis. Photosynthesis के एंड प्रोडक्ट में हमारे पास क्या रिलीज होता है, oxygen and glucose, ठीक है। अब देखिए carbon dioxide इन्वायरमेंट से लिविंग कंपोनेंट्स में आ गई, किसने यूज़ किया, Plants ने यूज़ किया by the process of photosynthesis, ठीक है। अब इस photosynthesis के एंड प्रोडक्ट में हमारे पास एक तो oxygen प्रोड्यूस हुई, दूसरा हमारे पास glucose प्रोड्यूस हुआ। अब oxygen तो हम animals जितने भी living organisms हैं, जैसे animals हैं या हम ह्यूमन बींग्स हैं, इस oxygen को हम यूज़ कर लेते हैं in the process of respiration, ठीक है। जब हम सांस लेते हैं इस oxygen की वजह से ही तो हम जिंदा हैं, तो जब हम respiration में इस oxygen को यूज़ करते हैं तो respiration के एंड प्रोडक्ट में हमारे पास रिलीज़ होती है carbon dioxide, ठीक है। तो देखें carbon dioxide को हमने क्या किया, इस कार इससे हमारे पास carbon dioxide दोबारा इन्वायरमेंट में चली गई। Carbon dioxide को Plants ने यूज़ किया इन photosynthesis process, और फिर Plants से जो oxygen रिलीज़ हुई उसको दोबारा animals ने यूज़ किया और respiration के प्रोसेस से दोबारा carbon dioxide जो है वो इन्वायरमेंट में चली गई है, ठीक है। तो ये हमारे पास एक साइक्लिक पाथवे है। ये देखिए Plants ने carbon dioxide को यूज़ किया। अब देखिए इसमें एक और भी हमारे पास क्या है, अब देखिए Plants ने glucose को बना लिया, ठीक है, glucose में भी carbon है।
एक तो ये है कि Plants के थ्रू हमारी, हमारा जो अर्थ में प्रेजेंस है वो ऑलरेडी Plants की वजह से है, ठीक है। अगर हम लाइव हैं तो वो Plants के oxygen जो रिलीज़ करते हैं उसकी वजह से है। तो दूसरा हमारे पास carbon को रिटर्न करने का सोर्स हमने कहा कि Plants ने यूज़ किया, तो Plants glucose को यूज़ कर रहे हैं अपने आप को लाइव रखने के लिए, ठीक है। अब इससे क्या होगा, इस glucose से Plants अपनी, अपनी डेवलपमेंट करेंगे, ठीक है। एक प्लांट की पूरी डेवलपमेंट होती है या ट्री की डेवलपमेंट होती है। अब इसमें क्या होता है कि ये भी organic compounds हैं जिसमें carbon प्रेजेंट है। एक तो respiration के थ्रू carbon जा रही है, दूसरा अगर हम देखें तो Plants जो हैं उनके जो क-, पूरी बॉडी है वो भी organic compound से बनी हुई है। जब organic compounds की, जब इनको जलाया जाता है तो जितने भी organic compounds होते हैं वो किस में carbon, जैसे इसमें carbon प्रेजेंट है तो उसका ऑक्साइड बन जाएगा। जब भी हम कंपाउंड्स की कंबशन प्रोसेस से गुजारते हैं, हैं तो वो ऑक्सी-, ऑक्सीडेशन का प्रोसेस कहलाता है और उसमें ऑक्साइड्स बन जाते हैं। जैसे इसमें carbon है, ठीक है, जब आप, जब हम इसको जलाएंगे तो क्या बन जाएगा, carbon का ऑक्साइड बन जाएगा। तो इस तरह ये जो carbon है वो living organisms में कन्वर्ट होती है और फिर दोबारा नॉन लिविंग कंपोनेंट में, यानी नॉन लिविंग मींस इन्वायरमेंट को दोबारा दे दी जाती है और फिर दोबारा इन्वायरमेंट से इसी तरह ली जाती है। अच्छा, इसमें आपको एक और डिफॉरेस्टेशन की वजह से जो हमारी, अ, इन्वायरमेंट पे इम्पैक्ट आ रहा है, आप देखें ये तो हमारे पास एक बैलेंस cycle है, ठीक है, और carbon dioxide यूज़ हो रही है और फिर carbon dioxide respiration के थ्रू इन्वायरमेंट में रिटर्न की जा रही है। अब देखिए जो carbon dioxide को यूज़ कर रहे हैं वो Plants हैं, लेकिन अब क्या किया जा रहा है कि डिफॉरेस्टेशन की वजह से, यानी जंगलात के काटने की वजह से या Plants ना लगाने की वजह से क्या हो रहा है कि डिफॉरेस्टेशन की वजह से, अ, सिर्फ और सिर्फ respiration ज़्यादा होती जा रही है, ठीक है। Respiration मीन्स living organisms तो एग्जिस्ट कर रहे हैं और वो सांस भी ले रहे हैं, तो उसके नतीजे में क्या हो रही है कि carbon dioxide इन्वायरमेंट में जा तो रही है, लेकिन oxygen जो है मीन्स जो carbon dioxide को यूज़ करते हैं उनकी रेशो कम होती जा रही है, ठीक है। तो carbon dioxide अगर तो ये बैलेंस में है, ठीक है, इन्वायरमेंट में जितनी यूज़ हो रही है उतनी प्रोड्यूस हो रही है, फिर तो वो एक फ़ाइन इन्वायरमेंट है। लेकिन अगर carbon dioxide यूज़ नहीं हो रही है और प्रोड्यूस ज़्यादा हो रही है तो इसका एक बहुत बड़ा इम्पैक्ट है, क्योंकि इसको हम ग्रीन हाउस गैस भी कहते हैं। जैसे ओजोन काम करती है, फॉर एग्जांपल ये हमारे इन्वायरमेंट है, तो इन्वायरमेंट में जैसे हाई रेज आती हैं और ओजोन उनको कन्वर्ट बाहर की तरफ नहीं जाने देता, इसी तरह carbon dioxide भी जो है ये ग्रीन हाउस गैस के तौर पे काम करती है, जिसकी वजह से हमारी अर्थ का जो टेम्परेचर है वो दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। तो इसको हम ग्रीन हाउस गैस भी कहते हैं। तो डिफॉरेस्टेशन की वजह से ये हमें नुकसान हो रहा है। तो ये थी हमारे पास carbon cycle. Hope so students you get all my points. If you have any question about this then you ask in my comments box.